हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज आपकी इंग्लिश की अगली online classes है और इंग्लिश में आज अपन <clears throat> आगे बढ़ेंगे। चैप्टर नंबर फाइव अपन ने आधा पढ़ लिया था पुरुनदास का। पुरुनदास जो कि एक राजा है, राजा थे ब्रिटिशर्स के दौरान प्रिंसली स्टेट्स, यानी वो स्टेट जो भारतीयों के द्वारा राज किए जाते थे, लेकिन उन पर कंट्रोल इनडायरेक्टली ब्रिटिश का होता था, अंग्रेजों का होता था। तो वहाँ के एक राजा थे जिन्होंने काफ़ी टाइम राज करने के बाद सोचा कि मेरे को अब इस मोह माया को त्यागना है, और वो पहाड़ों में तपस्या, साधु बन के तपस्या करने चले गए। तो वहीं पे उन्हें एक प्रीस्ट मिला, पुजारी, वो उसने पहचान लिया कि भाई ये तो वही राजा है, तो उनसे अपना उनका कटोरा लिया और वापस विलेज में चले गए। यहाँ तक अपने पढ़ा था। He told the villagers that at last they had a true holy man to the shrine. और उसने गांव वालों को कहा कि जो श्राइन है, वो जगह जहाँ पे पहाड़ों पे जहाँ पे साधु सन्यासी आके तपस्या करते, वहाँ पे आज एक सच्चा होली मैन, एक सच्चा पवित्र धार्मिक इंसान आ गया है। प्रीस्ट ने जाकर गांव वालों को कहा। The simple villagers were happy and Purun Das became to be known as Purun Bhagat. ठीक है, और सारे विलेजर्स काफ़ी खुश हुए कि एक राजा साधु बनाकर हमारे गांव की तरफ यहाँ रहने आया है। तो पुरुनदास काफ़ी धीरे धीरे प्रसिद्ध हो गए उनके इसके लिए, इस चीज़ के लिए कि कितना बड़ा आदमी कितना साधारण जीवन जी रहा है, और धीरे धीरे उनका नाम पुरुन भगत पड़ गया। From then on his bowl was never empty. फिर उस दिन के बाद उनका कटोरा, यानी वो भीख मांग के खाते थे। भाई सन्यासी का क्या होता है, भिक्षा मांग के खाता है, तो उनका भीख मा-, भिक्षा का कटोरा कभी खाली नहीं रहता था, यानी लोग उनको खूब देते थे। The village priest make sure that Purun Bhagat was never hungry. और विलेज प्रीस्ट ये हमेशा सुनिश्चित करता था कि पुरुन भगत कभी भी भूखे ना रहें, अगर उनके पास भिक्षा नहीं आई अच्छे से तो वो भिक्षा लाकर उनको देते थे। ठीक है, while Purun sat beneath the trees at shrine, absolutely still praying, the animals of the forest came to him. Soon the deer, the langurs and even Himalayan black bear came to him willingly. अब वो काफ़ी टाइम वहाँ तक बैठ के पेड़ के नीचे संन्यास, अ, मतलब साधु अपनी पुरुन भगत अपनी, अ, तपस्या करते रहते थे, भगवान का ध्यान लगाते थे, बिल्कुल एकदम शांत रह के, स्टिल मतलब शांत रह के प्रे करते रहते थे। तो वहाँ के जानवर, जंगल के जानवर भी अब उसको जानने लग गए। कई बार तो अब डियर और एक लंगूर, लंगूर क्या होता है, बंदर जैसे होते हैं, ठीक है, एक जैसे बंदर जैसे जानवर होते हैं लंगूर, और बो-, हिमालयन ब्लैक बियर, हिमालय में पाई जाने वाली काली हिरण, वो तो उनके पास कई बार आने लग गए और उनसे जान पहचान होता है ना, अपन जानवरों के पास रहते हैं तो जानवर भी अपन उनको जानने लग जाते हैं, तो जानवर भी उन्हें जानने लगे, उनसे प्रेम करने लग गए। ईयर्स पास्ट, और ऐसे करते करते काफ़ी सालों बीत गए। देन वन रेनी नाइट, और एक बहुत भयंकर बारिश की रात थी। Purun Bhagat was awakened from his sleep by a nervous langur. और पुरुन भगत सो रहे थे रात को, लेकिन अचानक उन्हें वो जाग गए। क्यों? क्योंकि एक लंगूर काफ़ी घबरा रहा था, जानवर था, तो उसकी आवाज़ से वो उठ गए। Purun Bhagat looked out into the night and saw rain water rushing down the mountain side, loosening the earth and carrying it away. तो पुरुन भगत ने देखा कि बारिश बहुत भयंकर हो रही है और जो पहाड़ों की तरफ आ रही है बहुत भयंकर बारिश, और जिससे क्या हो रहा है कि वहाँ की मिट्टी ढीली हो रही है और मिट्टी को खिसका खिसका कर लेकर जा रही है, यानी पहाड़ों में मिट्टी खिसकने का बहुत भयंकर जो एक आपदा होती है वो आने का चांस है। He realized that there would be a mud slide and the villagers would die in if they slept if they slept if he did not warn them. ठीक है, और उसने देखा कि भाई क्योंकि पहाड़ों के, देखो पहाड़ों के पास में जो गांव बसा हुआ है, तो यहाँ से बहुत ज़्यादा मड मिट्टी फिसलेगी और वो मिट्टी फिसलते हुए भयंकर मात्रा में गांव के ऊपर आएगी और गांव पूरा का पूरा दब जाएगा। तो उसने सोचा कि उसे ज़रूर कुछ करना चाहिए, नहीं तो गांव वाले जो सो रहे हैं वो उस, उनको अगर उसने चेताया नहीं तो वो तो ऐसे कैसे मिट्टी में दब के मर जाएंगे। क्योंकि तो पहाड़ों की मिट्टी खिसकती तो ऐसे नहीं कि बहुत भारी मात्रा में खिसकती है बारिश के कारण। Puru Bhagat rushed down into the village with the animals and awakened everyone. और पुरुन भगत गांव में भागते हुए गया जानवरों के साथ और उनको जगा दिया सबको। ठीक है, तो देखो कैसे जानवर उसके दोस्तों के तो जानवरों ने मदद कर दी। और आपको पता ही है ना, जब भी कोई आपदा आने वाली होती है तो जानवरों को पहले पता लग जाता है। He urged, urged the villagers to move quickly across the valley and up the next hill. और उन्होंने विलेजर से अर्ज, अर्ज का मतलब रिक्वेस्ट की पुरुन भगत ने कि आप जल्दी से यहाँ से निकलें और दूसरी पहाड़ी के पार चले जाएं ताकि यहाँ पे जो मिट्टी खिसक कर आए उसमें आपको नुकसान ना पहुँचे। He shouted making sure that everyone left before he followed. और वो जोर जोर से सबको चिल्लाकर जुगाने लगे और कहा, ये सुनिश्चित किया कि सभी लोग वहाँ से चले जाएं। ठीक है, a day light the villagers crept up to the place where Purun Bhagat sat against the tree with his animals around him. अब अगली सुबह जब रात बारिश रात भयंकर निकल गई, मौसम ठीक हो गया, तो विलेजर्स क्रेप्ट भागते हुए गए उस जगह पे जहाँ पे पुरुन भगत अपनी पूजा पाठ करते थे पहाड़ पे। देखो पुरुन भगत ने गांव वालों को तो भेज दिया नीचे के गांव से, लेकिन खुद वहीं पे तपस्या करते रहे, यानी खुद उसी खतरे में रहे। तो अगले दिन विलेजर्स देखने गए कि वो ठीक है या नहीं है। This against the tree and with his animals around him. तो भगत जहाँ पे अपने चार अपने चारों तरफ अपने दोस्तों के साथ बैठता था वहाँ पे वो चले गए। तो they found him dead. वहाँ पे भगत पुरुन भगत मरे पड़े थे।
भारी तूफान के कारण उनकी मृत्यु हो गई। They built a shrine there in Puran Bhagat memory where they worship to this day also. और वहीं पे उन्होंने पुर-, पुरन भगत के नाम की श्राइन एक, अ, मतलब बिल्डिंग बना दी जहाँ पे वो सब प्रार्थना करते हैं, आज भी करते हैं, ठीक है। तो ये कहानी थी पुरन भगत की, जो एक राजा था, साधु बन गया, कितना अच्छा काम किया उसने, जानवरों की मदद से लोगों की जानें बचा दी, बहुत सारे लोगों की, लेकिन खुद शहीद हो गया, मर गया, शहीद नहीं हुआ, मर गया, लेकिन लोग उसके अच्छे कार्य को याद रखा और उसी के नाम की एक श्राइन बना दी, ठीक है। तो जहाँ पे वर्शिप किया जाता है श्राइन वो जगह होती है, ठीक है। तो बच्चों यही हमारा चैप्टर का अगला पार्ट था। अपन ने कुछ वर्ड्स देख लेते हैं, हार्ड वर्ड्स। ग्लॉसरी आप कॉपी में करते हो ना, आपको फोटो दी गई, ग्लॉसरी भी कर लिया करो बच्चों। Princely state, state that were ruled by Indian rulers in British India, वो स्टेट जो राज्यों भारत के रूलर्स उसको राज करते थे, लेकिन इनडायरेक्ट कंट्रोल ब्रिटिशर्स का था। रिफॉर्म का मतलब होता है बदलाव, अच्छा करने के लिए बदलाव। संन्यासी, holy man who gives up worldly to pray, एक इंसान जो अपना सांसारिक सुख त्याग देता है प्रार्थना करने के लिए। देवदार ट्री, ये देवदार ट्री पहाड़ों में पाया जाता है। डेजर्टेड मतलब त्याग देना। श्राइन मतलब जहाँ पे लोग प्रार्थना करने के लिए जाते हैं। लंगूर एक तरह का मंकी। तो यही हमारा सेकंड पार्ट था। वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अगली क्लास में आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे, जिनको अच्छे से आपको पीडीएफ से कॉपी में नोट करना है अच्छी राइटिंग में। Thank you, have a nice day.